हेलो एवरीवन, कैसे हो सब लोग। I hope कि सब बहुत अच्छे से होंगे। इस वीडियो में हम डिस्कशन करने वाले हैं क्वेश्चन नंबर 26 के सॉल्यूशन के बारे में। अगर आपने इसे प्रीवियस वीडियो अभी तक नहीं देखा, साथ ही साथ आने वाले वीडियोस का सॉल्यूशन देखना चाहते हो तो कंप्लीट प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में, तो एक बार डिस्क्रिप्शन आप जरूर चेक कर लोगे। साथ ही साथ अभी तक हमें Telegram पे ज्वाइन नहीं किया तो फटाफट से Telegram पे ज्वाइन कर लोगे। क्वेश्चन नंबर 26 क्या है? Prove that √3 is an irrational number. हमें प्रूव करना है कि √3 जो है irrational number है। इस टाइप के क्वेश्चन आपने स्कूल में ढेर सारे जो है वो सॉल्व कर रखे होंगे, बट चलो फिर से यहां पर हम लोग सॉल्व करते हैं। क्या करते हैं, let √3 be a rational number, है ना, या is a rational number, है ना। कॉन्ट्राडिक्शन मेथड इसमें हम लोग सिंपल फॉर्म में यूज करते हैं कि सबसे पहले बोलते हैं कि रैशनल नंबर होगा और बाद में अपने ही बात को गलत प्रूव कर देते हैं ना। तो √3 is a rational number ये हमने लिख दिया। तो इस बेसिस पे हम लोग क्या लिख सकते हैं, √3 बाई 1, इसको हम लोग a by B के फॉर्म में लिख सकते हैं या p by q के फॉर्म में हम लोग लिख सकते हैं, जहां पर a और b क्या होगा, a और b are co prime number. कैसे नंबर होंगे, तो ये हमें को प्राइम नंबर देखने को मिलेंगे। को प्राइम नंबर क्या होता है, इन दोनों के बीच का HCF 1 होना चाहिए, मतलब a और b के बीच में कोई भी कॉमन फैक्टर नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो ये हमारा हो गया, ठीक है। उस बेसिस पे अगर आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो, है ना, क्रॉस मल्टीप्लाई, तो a equals to क्या आ जाएगा, a equals to आ जाएगा यहाँ पर √3b, है ना। A equals to a into 1 a हो गया और √3 इंटू b कितना हो गया, that is ये हो गया √3b, है ना, √3b, ठीक है। अब यहाँ पर हम लोगों को करना होता है स्क्वायरिंग बोथ साइड, है ना। तो यहाँ पर अगर आप लिखना चाहो तो लिख सकते हो स्क्वायरिंग बोथ साइड, है ना। दोनों साइड स्क्वायर करने पे a का स्क्वायर कर दोगे क्या हो जाएगा, a square, √3 का स्क्वायर करोगे तो 3 हो जाएगा और b का स्क्वायर करोगे तो b square हो जाएगा। तो इस बेसिस पे 3 इधर मल्टीप्लाई में है, इधर आएगा तो डिवाइड में, यानी कि आ जाएगा a square by 3 is equals to b square is equals to कितना, b square, ठीक है। समझ गया ना। हमने इसको a by b लिया, क्रॉस मल्टीप्लाई किया, स्क्वायरिंग बोथ साइड किया, हमें कुछ इतना देखने को मिला। तो यहां पर हम लोग लिख देंगे कि सिंस a square है, थ्योरम आप याद करो चैप्टर नंबर 1 में दिया है कि अगर कोई एक नंबर जो है इसके स्क्वायर को डिवाइड करता है तो नॉर्मल नंबर को भी ये नंबर डिवाइड करेगा। तो यहां पर हम लोग लिख देंगे कि सिंस 3 divides a square, है ना, 3 जो है वो किसको डिवाइड कर रहा है, a square को, therefore 3 also divide a, 3 also divide a, है ना। अगर 3 a square को डिवाइड कर रहा है इसका मतलब है कि 3 जो है वो a को भी डिवाइड करेगा, मतलब करेगा, ठीक है, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं है ना, चलो अच्छी बात है। नाउ क्योंकि 3 जो है वो a को डिवाइड कर रहा है, इसका मतलब है मतलब a जो होगा वो कहीं ना कहीं 3 का मल्टीपल हमें देखने को मिलेगा। 3 का क्या देखने को, मल्टीपल देखने को मिलेगा। तो a equals to 3c लिख दिया, यानी कि a का वैल्यू जो है वो क्या होगा, 3 का ही मल्टीपल हमें देखने को यहां पर मिलने वाला है, ठीक है। चलो अच्छी बात है। फिर से हम लोग कर देंगे स्क्वायरिंग बोथ साइड। क्या कर देंगे हम लोग, स्क्वायरिंग बोथ साइड, दोनों तरफ हम लोग अगेन कर देंगे स्क्वायरिंग। दोनों तरफ स्क्वायरिंग करने के बाद हमें क्या देखने को मिलेगा, तो सर दोनों तरफ स्क्वायरिंग करने के बाद हमें इधर मिलेगा ए स्क्वायर और उधर मिलेगा 3c square. क्या मिलेगा, 9c square, है ना, 3 का स्क्वायर 9 होता है ना, तो 9c square हमें देखने को मिलेगा। अब ए स्क्वायर का वैल्यू आपने निकाला है यहाँ पर कितना, 3b square, तो यानी कि ए स्क्वायर के प्लेस पे आप लिख सकते हो क्या, 3b square is equal to क्या, 9c square. 3 के टेबल में इसको कैंसिल कर दो 3 टाइम्स में और इधर डिवाइड में ला दो, तो क्या हो जाएगा, b square by 3 is equals to c square is equals to कितना, सी स्क्वायर। तो यहां पर लिख देंगे सिंस 3 डिवाइड बी स्क्वायर, है ना, क्योंकि 3 जो है वो डिवाइड कर रहा है किसको, बी स्क्वायर को, therefore 3 also divide, therefore 3 also divide b, है ना, तो 3 जो होगा वो b को भी डिवाइड करेगा, मतलब करेगा, है ना, सिंपल फॉर्म में। ऐसा ही कुछ आपने वहां पर भी जो है वो सॉल्व कर रखा होगा। अब लास्ट में हमारा आता है राइटिंग वाला पार्ट। यहां से यहां तक तो आपको करना है, लास्ट में राइटिंग वाला पार्ट है वो आपको अच्छे तरीके से देखना है, ठीक है। अगर आप चाहो तो मत चाहो <laughs> है ना, अगर आप चाहना चाहो तो चाह सकते हो, बट चलो कोई बात नहीं है। We observe that, यहीं से आपका मेन राइटिंग वाला पार्ट शुरू होता है कि we observe that, है ना, we observe that, हमने क्या ऑब्जर्व किया कि स्टार्टिंग में हमने लेट किया था कि ए और बी के बीच में कुछ भी कॉमन फैक्टर नहीं है, वो को प्राइम नंबर है, जबकि जाते जाते हमने क्या कर दिया कि 3 ए को डिवाइड कर रहा है और 3 बी को डिवाइड कर रहा है, मतलब क्या है कि 3 जो है वो एक कॉमन फैक्टर हमें देखने को मिला। तो we observe that क्या A and B have at least 3 as a common factor, as a common factor, but this contradict the fact But this contradict the fact that A and B are co-prime, है ना, यानी कि A और B जो हमने स्टार्टिंग में लिया था को प्राइम, इसको बिल्कुल कॉन्ट्राडिक्ट करता है। तो हेंस में हम लोग लिख देंगे, हेंस क्या कि √3 is an irrational number। √3 कैसा होगा, एक irrational number हमें देखने को मिलेगा, और इसको हम लोग लिख देंगे प्रूव्ड, इसको हम लोग कर देंगे क्या, प्रूव्ड। ठीक है, तो इस टाइप से बहुत ही सिंपल तरीके से आप इसका सॉल्यूशन जो है वो कर सकते हो। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 26 आपका कंप्लीट होता है। I hope कि ये पार्ट आपको एकदम क्लियर फॉर्म में समझ में आया होगा कि कैसे हमने इसका सॉल्यूशन जो है किया है। मिलता है आपसे अगली वीडियो में क्वेश्चन नंबर 27 के सॉल्यूशन के साथ। कंप्लीट प्लेलिस्ट का लिंक मिलेगा आपको डिस्क्रिप्शन में, तो एक बार डिस्क्रिप्शन आप जरूर चेक कर लोगे।